हाय दोस्तों, नमस्कार। देश के सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म TARGET PLUS पर आपका स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। और <clears throat> आज जो अपना बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है उसके बारे में अपन अध्ययन करने वाले हैं, दलहन। तो बच्चों आपको पता होगा कि इंडिया के अंदर कौन-कौन से मेजर दलहन है जिनके बारे में एग्जामिनर हमेशा प्रश्न पूछता है आप लोगों से। <clears throat> तो अब आज के बाद में आप देखेंगे कि जो दलहन वाला आपका टॉपिक है वो एक ही चुटकियों में, कुछ ही क्षणों में आप बहुत जल्दी से उसको याद कर पाएंगे और जीवन में कभी उसको भूल भी नहीं पाएंगे, क्योंकि इतने शानदार सरल सहज अंदाज से अपन उसका अध्ययन करने वाले हैं, जिससे कि आपको एक बहुत ही मजा आने वाला है। प्यारे विद्यार्थियों, प्यारे विद्यार्थियों, सबसे पहले तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि आपके सिलेबस में कौन-कौन सी दलहन फसल है, कौन-कौन सी पल्सेज क्रॉप है, इन सब के बारे में आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं बच्चों कि आपके सिलेबस में एक तो चना दलहन है, और चने को आप क्या कहते हैं बच्चों, ग्राम कहते हैं। क्या कहते हैं, ग्राम। दूसरा आपके बच्चों अरहर, कौन सा, अरहर, जिसको आप क्या बोलते हो बच्चों, पिजन पी, पिजन पी कहते हैं। ठीक है, तीसरा बच्चों आपके कौन सा है, चना हो गया, अरहर हो गया, इसके अलावा इसमें मटर आपका हो गया, कौन सा, मटर, जिसको आप पी के नाम से जानते हैं। बच्चों चार नंबर आपका होता है मूंग, मूंग जिसको मूंग बीन भी कहते हैं, और बच्चों इसको ग्रीन ग्राम भी कहते हैं। क्या कहते हैं, ग्रीन ग्राम मीन्स हरा चना। एक आपका हो गया बच्चों मसूर, मसूर को आप क्या कहते हो, लेंटिल कहते हो, लेंटिल, लेंटिल मतलब मसूर। ठीक है, एक छह नंबर बच्चों आपके होता है काउपी, काउपी जिसको आप क्या कहते हो, चौला कहते हो, चौला, या जिसको आप क्या कहते हो बच्चों, लोबिया भी कहते हो। क्या कहते हो, लोबिया। ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो मूंग मोट, अगला कौन सा है बच्चों, मोट, मोट जिसको आप क्या कहते हैं, मॉथ बीन कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, मॉथ बीन कहते हैं। चना हो गया, अरहर हो गया, मटर हो गया, मूंग हो गया, मसूर हो गया, मोट हो गया बच्चों सात नंबर। और आठ नंबर आपका कौन हो गया, उड़द, U R D B E N N, उड़द बीन, इसको बच्चों उड़द कहते हैं। क्या कहते हैं, उड़द कहते हैं। तो ये आठ फसल आपके सिलेबस में है। सबसे पहले तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए। ठीक है, अब बच्चों यहाँ से तीन चार प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, कई बार तो चार प्रश्न आ जाते हैं, कई बार तीन प्रश्न आ जाते हैं, कई बार दो प्रश्न आते हैं। लेकिन कहा जाता है बच्चों कि इंडिया का कोई भी कंपटीशन हो एग्रीकल्चर का, यहाँ दो से लेके चार प्रश्न तो अवश्य आते ही आते हैं। ये चार क्वेश्चन तो आप लोगों से नॉर्मली पूछ ही लिया जाता है, चाहे से प्रश्न किसी भी टाइप्स का हो, सरल हो, हार्ड हो, कैसा भी हो, लेकिन यहाँ से प्रश्न हमेशा पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग आपकी नोटबुक में लिखेंगे कि आपके सिलेबस में कौन-कौन सी क्रॉप सबसे इंपॉर्टेंट है। बच्चों क्रॉप सारी ही इंपॉर्टेंट है, कोई भी क्रॉप यहाँ से हल्के में ना लें, सभी इंपॉर्टेंट है। अब बच्चों मैं आपको एक बहुत काम की चीज़ बताता हूँ कि ये जितनी भी दालें आपकी हैं, कुछ ही चुटकियों में आप इनको याद कर बैठ पाएंगे। कैसे याद कर पाएंगे बच्चों? इनको याद कर पाएंगे नोटों के माध्यम से। मैं आप लोगों को यहाँ पर बहुत सारे नोट लिखाऊंगा जो सभी दालों के लिए लागू रहेंगे। यदि वो नोट आपने अच्छे से पढ़ लिए तो आप लोगों की दाल तुरंत प्रभाव से बहुत सरल तरीके से आपका खत्म हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलो तो आगे अपन बढ़ते हैं। देखो बच्चों, आप लोगों को पता है कि जो दाल होती है, दलहन होती है, इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? पल्स बोलते हैं, P U L S C, pulse बोलते हैं। <clears throat> या बच्चों इनको क्या कहते हैं? लेग्यूम कहते हैं। क्या कहते हैं? लेग्यूम कहते हैं। तो पल्सेज कहेंगे या आपका लेग्यूम कहेंगे। ये बड़ा अच्छा प्रश्न बनता है बच्चों, यहाँ से बड़ा इंटरेस्टिंग प्रश्न आपका बनता है। बच्चों पल्स है, पल्स शब्द ये फ्रेंच शब्द है। कौन सा शब्द है? फ्रेंच शब्द है। कौन सा शब्द है बच्चों? फ्रेंच शब्द है। कौन सा शब्द है? फ्रेंच शब्द है। ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब बच्चों ये जो फ्रेंच शब्द है कौन, पल्स, ये किससे बना है? ये पोरिज से बना है, P O double R I D G E. बच्चों ये पोरिज शब्द से बना है, शब्द से निर्मित है। किससे बना है बच्चों? ये पोरिज शब्द से बना है, ऐसा आप लोगों को पता रखना है, ठीक है। और इस पोरिज शब्द का बच्चों अर्थ क्या होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, ये चीज भी आप लोगों को पता होनी चाहिए। तो बच्चों इसका जो अर्थ होता है पोरिज का, वो होता है सूप, S O U P. क्या होता है? सूप। और सूप का मतलब बच्चों क्या होता है? दाल। क्या होता है? दाल। तो बच्चों पल्सेज कौन सी भाषा का हुआ? फ्रेंच भाषा का। किस शब्द से ये पल्स बना है? पोरिज शब्द से बना है। किससे बना है? इस पोरिज शब्द से बना है। और ये पोरिज शब्द है, इसका अर्थ क्या होता है? सूप। सूप यानी दाल, ठीक है, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। तो एक तो पल्सेज हो गया दालों में, ठीक है, कौन हो गया? पल्सेज। ओके, आगे देखो बच्चों, लेग्यूम शब्द है, ये आपका लेटिन भाषा का शब्द है। कौन सा शब्द है? लेटिन शब्द है। कौन सा शब्द बच्चों? लेटिन शब्द है। और ये जो आपका लेटिन शब्द है, इसका निर्माण किससे हुआ है बच्चों? ये लैगने शब्द से बना है, L E G N E, लैगने शब्द से बना है, शब्द से निर्मित है। ये किससे बना है बच्चों? लैगने शब्द से बना है, L E G N E, लैगने शब्द से बना है। और इस लैगने शब्द का बच्चों अर्थ क्या होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो इस लैगने शब्द का जो अर्थ है वो है एकत्रित करना। क्या करना?
एकत्रित करना, जिसको आप क्या बोलेंगे? कलेक्ट करना, C O double L E C T, collect करना, ठीक है, कलेक्ट करना। तो कलेक्ट करना ये एकत्रित करना। अब बच्चों ये क्या एकत्रित करती हैं? आप सब लोग जानती हैं कि दाल वाली फसलें वो नाइट्रोजन का फिक्सेशन करती हैं, एन फिक्स करती हैं, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करती हैं, ऐसा आप लोग जानते हैं। तो बच्चों इसको आराम से उतारते रहें आप लोग, क्योंकि बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा लाजवाब प्रश्न है। तो बच्चों पल्स कौन सी भाषा का हुआ? फ्रेंच का। पल्स कौन सी भाषा से बना है? पोरिज से। पोरिज का अर्थ क्या होता है? सूप या दाल। बच्चों लेग्यूम शब्द भी मतलब दाल होता है। <clears throat> कौन से से बना है? लेटिन से। किस शब्द से बना है? लेगने से। लेगने का अर्थ क्या होता है? एकत्रित करना। क्या एकत्रित करना? नाइट्रोजन स्थिरीकरण करना। ये बड़ा अच्छा यहाँ से इंपॉर्टेंट प्रश्न आप लोगों से परीक्षाओं में पूछा जाता है, ठीक है बच्चों। तो चलें यहाँ से आगे, स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हैं बच्चों, बड़ा इंटरेस्टिंग प्रश्न है, शानदार प्रश्न है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं बच्चों, ठीक है। अब मैं कुछ नोट लिखाऊंगा आपको, बहुत सारे नोट लिखने हैं आपको यहाँ से नोट, और ये नोट आपको याद होने चाहिए। और बच्चों ये नोट है सभी दालों के लिए लागू रहेंगे, सभी नोट सभी दालों के लिए लागू रहेंगे, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। एक बार फिर बोल रहा हूं कि सभी नोट सभी फसलों के लिए लागू रहेंगे, ऐसा आप लोग ध्यान रखने वाले हैं बच्चों, ठीक है। देखो बच्चों <clears throat> बड़ा इंपॉर्टेंट चीज आपको मैं बताने जा रहा हूं। देखिए क्या नोट आपको याद रखने हैं वो आपको बताए जा रहे हैं। देखो बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट बात, इनका कुल कौन सा है? कुल बच्चों दालों का कुल कौन सा है? लेग्यूमिनेसी। कौन सा है? लेग्यूमिनेसी। कौन सा है? लेग्यूमिनेसी। और बच्चों लेग्यूमिनेसी का दूसरा नाम क्या है? फेबेसी। क्या नाम है? फेबेसी। तो लेग्यूमिनेसी या फेबेसी में कौन आती है? सभी दाल आती है, ठीक है, ऐसा आप लोगों को पता रखना है बच्चों। ये तो बात हो गई लेग्यूमिनेसी की या फेबेसी इनके कुल की। फिर एक बच्चों प्रश्न बनता है उपकुल, कि इनका उपकुल कौन है? क्या चीज? उपकुल। तो दालों का जो उपकुल है बच्चों उसका नाम है पेपिलियोनेसी, पेपिलियोनेसी, पेपिलियोनेसी। बच्चों कौन से उपकुल से बिलोंग करते हैं? पेपिलियोनेसी से। जबकि कुल कौन सा है? लेग्यूमिनेसी या फेबेसी। ये सभी दालों के लिए लागू रहेगा। चना का उपकुल कौन सा है? ये रहेगा। मूंग का, मोट का, उड़द का, चौला का, राजमा का, सबका सेम रहेगा, ठीक, कुल सबका सेम रहेगा, ठीक है, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। अब देखेंगे बच्चों, अब बात करते हैं इनके जन्म स्थान की। किसकी? जन्म स्थान की, मतलब ओरिजिन पैलेस की, जन्म स्थान या इनका उद्भव स्थान।
उद्भव स्थान, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। इसका जन्म या उद्भव स्थान जो आपका है, मतलब इसका ओरिजिन पैलेस जो है, कहाँ से इसका जन्म हुआ है दालों का? तो बच्चों दालों का जन्म कहा जाता है कि कहाँ से हुआ है? भारत से। ज्यादातर दालें कहाँ से जन्म ली हैं? भारत से ली हैं। लेकिन बच्चों इसमें कुछ अपवाद भी है। क्या है? अपवाद, अपवाद। और बच्चों वो अपवाद है आपका अरहर। कौन? अरहर। अरहर के लिए कहा जाता है बच्चों कि इसका जन्म अफ्रीका से हुआ है। कहाँ से? अफ्रीका से, ऐसा इनके लिए कहा जाता है, अफ्रीका। इसके अलावा बच्चों मोट का नाम आपने सुना होगा। मोट की एक जंगली प्रजाति है, उसका जन्म भी कहाँ से हुआ है? अफ्रीका से। <clears throat> तो अफ्रीका से अरहर हो गया और मोट की एक प्रजाति है, उसका जन्म कहाँ से हुआ है? अफ्रीका से हुआ है। ऐसा आप लोगों को पता रखना है बच्चों, ठीक है। ये चीज आप विशेष ध्यान रखेंगे। देखो फिर और काम की बातें, खूब सारे नोट बताऊंगा बच्चों आपको यहाँ से। तो जन्म स्थान की समस्या थी वो खत्म हो गई है, ठीक है। इसके बाद में आता है आईपीआरआई। आईपीआरआई, आईपीआरआई का मतलब है बच्चों यहाँ पे भारतीय दलहन, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान, कि भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? <clears throat> तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान है वो कानपुर में है। कहाँ है? कानपुर, उत्तर प्रदेश। कहाँ पे है? कानपुर, उत्तर प्रदेश में है। ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। कहाँ पे है? कानपुर, उत्तर प्रदेश में है बच्चों, ठीक है। फिर देखो आगे, <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट बातें बच्चों। टू एन बराबर की बात कर लेते हैं, गुणसूत्र संख्या की बात कर लेते हैं। तो बच्चों गुणसूत्र संख्या में आप देखेंगे कि खरीफ जो दाल होगी, खरीफ दलहन, इस खरीफ दलहन में जो टू एन बराबर होंगे वो या तो बाईस होंगे या चौबीस होंगे, लेकिन मेन कौन से होंगे बच्चों? बाईस होंगे। ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। देखो नीचे बात करते हैं बच्चों रबी की, रबी दलहन की, रबी दलहन की। बच्चों रबी दलहन में जो टू एन बराबर होते हैं आपके, टू एन बराबर वो होते हैं चौदह। लेकिन यहाँ पे एक अपवाद है। क्या है? अपवाद। और उस अपवाद का नाम है बच्चों चना। इस चने में टू एन बराबर कितने होते हैं? सोलह होते हैं। कितने होते हैं? सोलह। तो यही परीक्षा की दृष्टि से वेरी मोस्ट है। कौन सा? काबुली चना। इसका नाम पूरा लिख देता हूं, काबुली चना। बच्चों कौन सा वेरी मोस्ट है? काबुली चना। काबुली चना जो आपका है इसमें टू एन बराबर कितने होंगे बच्चों? <clears throat> काबुली चना में जो टू एन बराबर होंगे वो कितने होंगे? तो इसमें होंगे सोलह। ये परीक्षाओं में पूछा जाता है।
तो यहां तक तो आप लोगों को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है, ऐसा आप लोग ध्यान रखने वाले हैं, ठीक है। यहां तक तो सब ओके है, एकदम शानदार है, जोरदार है, ठीक है बच्चों। आगे देखो, टू एन गुणसूत्र संख्या भी आपकी खत्म हो गई समस्या, क्योंकि गुणसूत्र संख्या आपको बार बार रटने की जरूरत नहीं है कि किसमें कितनी होती है, ठीक है, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। फिर आगे बच्चों बात करते हैं प्रोटीन की। किसकी? <clears throat> प्रोटीन की। तो कहा जाता है कि सभी दालों में प्रोटीन है वो 21 से लेकर के 25% के लगभग पाया जाता है। कितना? 21 से 25%। और बच्चों ऐसे कहा जाता है कि दालों की जो प्रोटीन है उसको फेसियोलिन कहते हैं। क्या कहते हैं? फेसियोलिन कहते हैं। क्या कहा जाता है बच्चों? फेसियोलिन कहा जाता है। ऐसा भी आप लोग ध्यान रखें, फेसियोलिन कहा जाता है, ठीक है। या उसको लेग्यूमिन प्रोटीन कहा जाता है, लेग्यूमिन प्रोटीन, लेग्यूमिन प्रोटीन। तो दालों में फेसियोलिन होगा या लेग्यूमिन होगा, 21 से 25% होगा, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। फिर बच्चों बात आती है कि इनमें कार्बोहाइड्रेट कितना होता है। क्या चीज? कार्बोहाइड्रेट। इनमें जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो 60 से लेकर के 65% के लगभग होता है। दालों में 60 से 65% कार्बोहाइड्रेट होता है, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट का प्रश्न आए तो आप ऐसे याद रखेंगे। फिर आगे बढ़ो, इंपॉर्टेंट बातें, जोरदार चीजें चल रही है बच्चों। सभी दालें जो होती हैं, सभी दलहन सी थ्री पादप होते हैं। क्या होते हैं? सी थ्री पादप होते हैं, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। सभी दालें क्या होती हैं? सी थ्री पादप होती हैं, ऐसा बच्चों आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग पर्सन है बच्चों। फिर आती है जलमांग, कि दालों की जलमांग कितनी है। बच्चों जल जो जितनी भी दालें हैं मोस्ट ऑफ इनकी जो जलमांग है वो 300 से 400 एम एम है, 300 से 400 एम एम। लेकिन यहाँ पे अपवाद है बच्चों मोट, मोट को बहुत कम पानी चाहिए। मोट के लिए कहा जाता है कि इसको 150 एम एम तक पानी चाहिए। कितना? 150 एम एम तक पानी चाहिए। किसको? मोट को, ठीक है, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद चलते हैं आगे, जलमांग के बाद सिंचाई क्रांतिक अवस्था। कौन सी? सिंचाई क्रांतिक अवस्था। तो बच्चों सिंचाई की जो क्रांतिक अवस्था है दालों में, वो कौन सी है? दालों में सिंचाई की क्रांतिक अवस्था है पुष्पन से पूर्व, पुष्पन से पूर्व व <coughs> फली निर्माण अवस्था, पुष्पन से पूर्व फली निर्माण अवस्था पर क्या करना है आप लोगों को, सिंचाई करना बहुत जरूरी है यदि पैदावार लेनी है तो, ठीक है। ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। ये बड़ा इंटरेस्टिंग और शानदार प्रश्न आपका पूछा जाता है, <clears throat> ठीक है। ये जलमांग की बात हो गई, सिंचाई क्रांतिक अवस्था की बात हो गई है। अब इसकी बात में बात करते हैं बच्चों पुष्पक्रम, कि इनमें जो पुष्पक्रम होता है, इन्फ्लोरेंस होता है, वो कौन सा होता है। तो बच्चों दालों का जो पुष्पक्रम होता है या जो इन्फ्लोरेंस होता है वो कौन सा होता है? इनका पुष्पक्रम होता है बच्चों रेसिमी, रेसिमी या रेसिमोस। बच्चों रेसिमी रेसिमोस क्या होता है? आपने देखा होगा कि जिसकी फलियां आती हैं उनमें ऐसे फूल आते हैं, आमने सामने फूल आते हैं या तो इस टाइप से, या बच्चों ये ऐसे भी आ सकते हैं, ऐसे भी आ सकते हैं। इस टाइप के जो फूल आते हैं उनको रेसिमोस कहते हैं, ठीक है। ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। बड़ा अच्छा प्रश्न पूछता है बच्चों, ऐसे फूल इनमें आते हैं। अब बात आती है बच्चों फल प्रकार की। फल प्रकार, तो जो दालें होती हैं इनका फल प्रकार कौन सा होता है? तो बच्चों दालों का जो फल प्रकार होता है उसको बोलते हैं पॉड। क्या कहते हैं? POD, pod. और पॉड को हिंदी में आप क्या कहते हो बच्चों? फली। क्या कहते हैं? फली। इनमें एक छोटी पॉड लगती है, फली लगती है, और उस फली के अंदर क्या रहता है बच्चों? बीज रहता है। क्या रहता है? बीज रहता है। ऐसा आप लोग जानते हैं, ठीक है। ऐसा आप लोगों को जानना भी जरूरी है, बड़ा इंटरेस्टिंग है, ठीक है। फिर पुष्पक्रम के बाद में आप चर्चा करेंगे, इसमें बहुत सारे नोट हैं कि इनमें जो परागण होता है वो कौन सा होता है, परागण। तो बच्चों दालों में जो परागण होता है वो होता है स्वपरागण। क्या होता है? स्वपरागण, सेल्फ पोलिनेशन। कौन सा? सेल्फ पोलिनेशन। सेल्फ पोलिनेशन होता है बच्चों, ठीक है। ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। लेकिन एक क्रॉप ऐसी है बच्चों जिसमें क्या होता है, 5 से 10% क्या होता है, इसको मैं नोट के माध्यम से लिख दूं यहाँ पे कि चने में 5 से 10% पर परागण भी पाया जाता है, पर परागण भी पाया जाता है।
ऐसा भी आपको ध्यान रखना है। दूसरी एक और महत्वपूर्ण चीज बता दूं बच्चों आपको, चने में पाँच से दस परसेंट पर परागण तो होता ही होता है, इसके अलावा <clears throat> यहाँ पे एक अपवाद है, क्योंकि आपने पढ़ा कि सभी दालें तो स्वपरागित होती है, लेकिन एक अपवाद है और उस अपवाद का नाम है बच्चों अरहर। क्या नाम है? अरहर। अरहर के लिए कहा जाता है बच्चों कि इसमें बहुधा परपरागण पाया जाता है। कौन सा? बहुधा परपरागण। तो बच्चों बहुधा परपरागण किसमें होता है? बहुधा परपरागण होता है अरहर के अंदर। किसके अंदर? अरहर के अंदर। ऐसा आप लोगों को ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि बहुधा परपरागण किसमें होता है, और आप लोगों का उत्तर क्या निकल के आएगा कि बहुधा परपरागण जो होता है वो अरहर में पाया जाता है। बच्चों बहुधा का मतलब होता है कि जिसमें क्रॉस भी हो और सेल्फ भी हो, दोनों परागण हो। मतलब कुछ परागण तो पौधा खुद कर लेता है, कुछ पौधा दूसरे माध्यम से करता है, जैसे कीड़ों के माध्यम से बात करें, हवा के माध्यम से बात करें, मनुष्य के हाथ से बात करें, पक्षियों से बात करें, चींटी से बात करें, तो ये सब के सब इसमें आपके आ जाते हैं बच्चों। ऐसा आप लोगों को ध्यान रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा लाजवाब है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक तो आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि कितने सारे नोट मैं आपको फटाफट से बताते हुए चल रहा हूँ, और ये सारे नोट जब आप क्लियर कर लेंगे तो आप लोगों को कभी जीवन में दिक्कत आने वाली भी नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> आगे देखो, आज तो नोटों की यहाँ पे बारिश हो रही है, खूब सारे नोट आपको सीखने को मिल रहे हैं, ठीक है, यस। <clears throat> अब इसके बाद में बात करते हैं बच्चों उर्वरक की बात कर लो, उर्वरक की मतलब फर्टिलाइजर्स की, फर्टिलाइजर्स की, उर्वरक की बात कर लेते हैं। तो बच्चों उर्वरक की बात करें तो सबसे पहले आप क्या डालते हो, एनपीके डालते हो, नाइट्रोजन फास्फोरस पोटास एनपीके काम में लिया जाता है। <coughs> तो बच्चों दालों के लिए कहा जाता है कि दालों में जो एनपीके है वो एक दो एक होता है, या फिर बच्चों एक दो दो होता है। अब आप लोग देख रहे होंगे कि यार ये एक दो एक और एक दो दो है क्या चीज, ये क्या चीज आ गई नहीं अब। यस बच्चों मैं आपको बता देता हूँ ये क्या चीज है। बच्चों उर्वरक हमेशा केजी प्रति हेक्टर में डाले जाते हैं, ऐसा आप लोग जीवन में याद रखना, केजी प्रति हेक्टर की बात होगी। बच्चों मैं आपको बता दूं कि एक बराबर तीस किलो होता है, ऐसे आप जीवन में याद रखेंगे कि एक बराबर कितना होता है बच्चों, तीस किलो। तो बच्चों एक बराबर तीस है तो यहाँ तो एक बराबर तीस केजी हो गया, तो दो बराबर कितना हो गया बच्चों, साठ केजी हो गया, और एक बराबर फिर तीस केजी हो गया।
तो दालों में 30 किलो नाइट्रोजन लेंगे, 60 किलो फास्फोरस लेंगे, 30 किलो पोटास लेंगे। या फिर मैंने एक और लिखा है यहाँ पे कि एक और ये, या फिर एक दूसरा और लेते हैं। तो बच्चों दो बराबर तो वही 60 किलो, इधर भी 60 किलो और इधर 30 किलो। बच्चों सपोज करो यहाँ पे तीन होता तो कितना होता, 90 किलो, चार होता तो 120, पांच होता तो 150, है ना, बढ़ता जाता। वेरी गुड, ठीक है, <laughs> ऐसा आप लोग ध्यान रखें, <coughs> बढ़ता जाता। अब बच्चों यहाँ पे एक अपवाद है, अपवाद, इस उर्वरक में भी एक अपवाद है, उस फसल का नाम है बच्चों राजमा। राजमा जिसको फ्रेंच बीन कहते हैं। बच्चों राजमा एक दाल है, ठीक है, क्या है, राजमा। <coughs> तो राजमा के लिए कहा जाता है बच्चों की ये नाइट्रोजन का स्थिरीकरण, मतलब नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करती है। बच्चों इसकी जड़ों में गांठ जरूर होगी पौधे में, लेकिन ये नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नहीं करती है। तो ये नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नहीं करती है तो फिर इसमें एनपीके कितना डालेंगे? तो बच्चों इसमें एनपीके डालेंगे चार दो एक। क्या डालेंगे? चार दो एक। इसमें 30 किलो पोटास डालेंगे, 60 किलो फास्फोरस डालेंगे और 120 किलो क्या डालेंगे बच्चों, नाइट्रोजन डालेंगे 120 केजी। तो बच्चों यहाँ पे प्रश्न आया था 2018 सुपरवाइजर में, 18 सुपरवाइजर में एक प्रश्न पूछा गया कि राजमा में नाइट्रोजन कितना डालते हैं, तो 120 किलो राजमा में नाइट्रोजन डालते हैं। ऐसा आप लोगों को पता रखना है, क्योंकि ये नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नहीं करता है, और जब नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नहीं करता तो ऐसी कंडीशन में अपने को नाइट्रोजन ज्यादा डालना पड़ेगा, ठीक है, ऐसा आप लोगों को ध्यान रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ये बात हुई किसकी, उर्वरक की बात हो गई। अब बच्चों अपन बात कर लेते हैं जलवायु की, उर्वरक के बाद में जलवायु। बच्चों जलवायु में मैं आपको बता दूं कि खरीफ की फसल आपसे पूछे, खरीफ, तो खरीफ में आएगा बच्चों उपोष्ण जलवायु। कौन सा? उपोष्ण जलवायु। खरीफ में कौन आ जाएगा? उपोष्ण जलवायु। और रबी में कौन आएगा बच्चों? रबी में आएगा शुष्क शीतोष्ण, शुष्क शीतोष्ण जलवायु ठीक माना जाता है, और उधर उपोष्ण आ गया, ठीक है। ये बात हो गई जलवायु की। बच्चों मृदा की बात करें, सोइल की बात करें, तो कहा जाता है कि ब्लू दोमट मिट्टी ठीक समझी जाती है। ब्लू दोमट, ब्लू दोमट मिट्टी के लिए कहा जाता है कि सैंडीलोम होता है, ब्लू दोमट होता है, ये फसलों के लिए बहुत अच्छा समझा जाता है, बहुत शानदार समझा जाता है, ठीक है। ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। गुड बच्चों, यहां तक तो आप लोगों को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है ना? नहीं है दिक्कत बच्चों, ठीक है, हाँ बिल्कुल।
ओके, ब्लू दोमट आपका राइट आंसर यहाँ से आ चुका है, ठीक, गुड। अब बच्चों तापमान की बात करते हैं, टेम्परेचर की बात करते हैं, तापमान की। बच्चों तापमान में आप देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे जोरदार बात कि सबसे पहले अपन लेते हैं रबी दलहन। कौन सी? रबी दलहन। बच्चों रबी दलहन में अंकुरण की बात आती है, इसकी अंकुरण की, तो रबी दलहन में अंकुरण के लिए कहा जाता है कि 20 से 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर सही माना जाता है। बच्चों फिर वृद्धि की बात आए, वृद्धि की, तो वृद्धि के लिए कहा जाता है कि 15 से 20 डिग्री सेल्सियस सबसे अच्छा माना जाता है। फिर बात आती है बच्चों पकते समय, <coughs> पकते समय, तो बच्चों पकते समय जो टेम्परेचर रखेंगे इसमें, ठीक है, डिग्री सेल्सियस आएगा बच्चों, परसेंटेज नहीं आएगा, डिग्री सेल्सियस। पकते समय इनको 26 से लेकर के 32 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चाहिए ही चाहिए। बच्चों देख लो मैंने लिख दिया है कि रबी की जो दालें हैं उनमें अंकुरण के लिए 20 से 25 डिग्री सेल्सियस तापमान चाहिए, वृद्धि के लिए 15 से 20 चाहिए और पकते समय 26 से 32 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चाहिए ही चाहिए, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो तापमान में रबी की दालों की तो बात हो चुकी है, सभी रबी दालों की। चलो बच्चों आगे, इधर खरीफ दाल भी ले लो, खरीफ दलहन भी ले लो। बच्चों खरीफ दलहन में अंकुरण के लिए, अंकुरण के लिए चाहिए 32 से 36 डिग्री सेल्सियस। फिर बात आती है बच्चों वृद्धि के लिए, यहाँ वृद्धि के लिए चाहिए बच्चों 26 से 32 डिग्री सेल्सियस। फिर बच्चों बात आती है पकते समय, पकते समय तो यहाँ पकते समय 22 से 26 डिग्री सेल्सियस सबसे अच्छा माना जाता है। <clears throat> बच्चों परीक्षा में आएगा तो आपके वृद्धि ही आएगा, ध्यान रखना, इसलिए वृद्धि को वेरी मोस्ट लगा लेना। वृद्धि बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, वृद्धि क्या है, खतरनाक इंपॉर्टेंट है। चलो आगे चर्चा करते हैं बच्चों उत्पादन की, प्रोडक्शन की। प्रोडक्शन, प्रोडक्शन मीन्स उत्पादन की। तो बच्चों आप ध्यान रखेंगे कि विश्व में सबसे ज्यादा दाल पैदा करने वाला देश, विश्व में सबसे ज्यादा दाल पैदा करने वाला देश भारत होगा। सभी दाल सबसे ज्यादा कहाँ होंगी? भारत में होंगी। कहाँ होंगी? भारत में होंगी। फिर प्रश्न बनता है बच्चों कि भारत में कहाँ होंगी? तो भारत में एमपी का पहला स्थान है, राजस्थान का बच्चों दूसरा स्थान है, ठीक है। बच्चों आपसे राजस्थान में पूछे कि सबसे ज्यादा दाल कहाँ होती है, तो राजस्थान में सबसे ज्यादा दालों का उत्पादन नागौर में होता है। नागौर है, बीकानेर है, यहां सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। ये बात हो गई उत्पादन की। अब उत्पादन के बाद में देखेंगे बच्चों काम की बातें, जोरदार बातें। उत्पादन के बाद में, प्रोडक्शन के बाद में, हम्म बहुत बार जहां से प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। उत्पादन के बाद में अपन सबसे पहले यहाँ पे लेते हैं शाकनाशी। क्या चीज? शाकनाशी, जिसको आप हर्बिसाइड कहते हैं, हर्बिसाइड कहते हैं बच्चों शाकनाशी को। बच्चों इनमें सबसे वेरी मोस्ट और सबसे पावरफुल शाकनाशी है, उसका नाम है फ्लूक्लोरेलिन, फ्लू क्लोरेलिन, फ्लूक्लोरेलिन, जिसको क्या कहते हैं बच्चों? बेसालिन, बेसालिन भी कहते हैं, फ्लूक्लोरेलिन है, बेसालिन कहते हैं। बच्चों इसकी कितनी मात्रा काम में लेते हैं, ये प्रश्न सुपरवाइजर 2015 में पूछा जा चुका है, इसलिए वेरी मोस्ट है। ये आरएजीएस 2015 में पूछा जा चुका है। इसकी मात्रा चने में कितनी लेंगे, तो बच्चों इसकी मात्रा लेते हैं साढ़े सात सौ ग्राम प्रति हेक्टर। और बच्चों आज जेट के एग्जाम में प्रश्न आया है कि ये क्या होता है, पीपीआई। पीपीआई का मतलब होता है बुआई से पहले डालना, उसको पीपीआई कहते हैं। दूसरा, ये एक नंबर हो गया, ये दो नंबर, दो नंबर बच्चों इसका दोस्त है ट्राईफ्लूरेलिन, ट्राईफ्लूरेलिन, ट्राईफ्लूरेलिन। बच्चों ट्राईफ्लूरेलिन की भी कितनी मात्रा काम में लेते हैं, 750 ग्राम प्रति हेक्टर। बच्चों ये भी क्या है, पीपीआई है, मतलब इसी का दोस्त है, दोनों साथ ही साथ ही डलते हैं क्योंकि एक ही माँ के बेटे हैं दोनों, ठीक है, बिल्कुल। तीसरा इमेजा थापर, इस इमेजा थापर को परस्यूट कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? परस्यूट कहते हैं। इसके लिए कहा जाता है कि 600 ग्राम प्रति हेक्टर सफिशियंट माना जाता है, लेकिन बच्चों ये पोस्ट इमरजेंस है, पोस्ट इमरजेंस आगे बताऊंगा बच्चों पोस्ट इमरजेंस क्या होता है, खड़ी फसल में डालना। तो फ्लूक्लोरेलिन, ट्राइफ्लूरेलिन, इमेजा थापर तीनों बड़े इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, ठीक है। उत्पादन आपने देख ही लिया है कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा भारत में होता है, भारत में सबसे ज्यादा एमपी राजस्थान में होता है, राजस्थान में सबसे ज्यादा नागौर और बीकानेर में होता है, ठीक है। अंकुरण वृद्धि पकते समय कितना चाहिए आपने देख लिया है बच्चों। शाकनाशी आपने देख ही लिया है कि फ्लूक्लोरेलिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, ट्राइफ्लूरेलिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, इमेजाथापर बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। परीक्षाओं में खूब प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं। चलो आगे की तरफ बढ़ते हैं।
आगे की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। इमिजाथापर हो गया, पेंडीमेथालिन, पेंडीमेथालिन बच्चों पेंडीमेथालिन है, इसकी कितनी मात्रा काम में लेते हैं? पेंडीमेथालिन के लिए कहा जाता है कि बच्चों इसकी एक लीटर मात्रा काम में लेते हैं। कितनी? एक लीटर प्रति हेक्टर। और बच्चों ये जो शाकनाशी है ये प्री इमरजेंस है। कौन सा है? Pre emergence. Pre emergence का मतलब समझते हो क्या होता है? देखो बच्चों मैं लिख देता हूं एक बार। आपने तीन शब्द पढ़े यहाँ पे, एक तो पीपीआई शब्द पढ़ा, पीपीआई, जिसका आज ही की परीक्षा में जेट दो हज़ार तेईस में प्रश्न आया है। पीपीआई, पीपीआई का मतलब होता है बुआई से पूर्व, बुआई से पूर्व, ठीक है। दूसरा होता है बच्चों प्री इमरजेंस। प्री इमरजेंस का मतलब होता है बुआई के तुरंत बाद, बुआई के तुरंत बाद वह अंकुरण से पहले, अंकुरण से पहले, यानी फसल बुआई के एक से तीन दिन में इसको डाल देना चाहिए। एक से तीन दिन में इसको क्या करना चाहिए? डाल देना चाहिए बच्चों, ठीक है। ऐसा आप ध्यान रखेंगे। तो पीपीआई हो गया, प्री इमरजेंस हो गया। तीसरा पोस्ट इमरजेंस। पोस्ट इमरजेंस का मतलब है बच्चों खड़ी फसल में उपयोग, खड़ी फसल में उपयोग, ठीक है बच्चों, ऐसा आप ध्यान रखेंगे, खड़ी फसल में उपयोग, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। चलो आगे देखो, खड़ी फसल में उपयोग कर लिया तो इसके बाद में आगे अपन बात करते हैं, ठीक है। पेंडीमेथालिन, सारे शाकनाशी मैंने आपको बता दिए कि कौन सा कब लेते हैं। बच्चों आगे बात करते हैं अंकुरण प्रतिशत, किसकी? अंकुरण प्रतिशत, कि दालों में अंकुरण परसेंट कितना होता है। तो बच्चों मैं दालों में अंकुरण प्रतिशत की मैं बात करूं तो कहा जाता है कि इनमें पिचहत्तर से लेकर के अस्सी प्रतिशत दानों का अंकुरण होता है। कितना? पिचहत्तर से अस्सी प्रतिशत दानों का अंकुरण किसमें हो जाता है आपका? दाल वाली फसलों में हो जाता है। ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। बच्चों इनका कटाई सूचकांक पूछा जाता है, कटाई सूचकांक, कि दालों का कटाई सूचकांक कितना होता है। तो दालों का जो कटाई सूचकांक होता है मेरे बच्चों वो कितना होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, बीस से लेकर के पच्चीस प्रतिशत के बीच में होता है। कटाई सूचकांक का मतलब है बच्चों की चारा कितना है और दाना कितना है। तो कहा जाता है कि बीस से पच्चीस प्रतिशत ही क्या मिलता है, बीस से पच्चीस प्रतिशत ही आपका क्या मिलता है, दाने मिलते हैं, बाकी तो क्या मिलता है, चारा मिलता है, ठीक है।
ऐसा कहा जाता है। चलो बच्चों आगे देखो, कटाई सूचकांक की बात। अब कटाई कि कटाई के समय दानों में नमी, कटाई दानों में नमी प्रतिशत, कि बच्चों नमी कितनी होनी चाहिए दानों में। तो कटाई के समय दानों में जो नमी प्रतिशत है वो कितना होना चाहिए? ये होना चाहिए बच्चों आपका 20 से 25 प्रतिशत ही होना चाहिए। जब आप काट रहे हैं दानों को या फसल को काट रहे हैं तो उसमें 20 से 25 परसेंट नमी का होना जरूरी होता है। फिर बात आती है बच्चों वेरी मोस्ट भंडारण की, कि आपने काट करके उनको थ्रेसर से निकाल लेते हैं तो इसका भंडारण कितने पे करना चाहिए? तो कहा जाता है कि दालों का भंडारण 8 से 10 प्रतिशत नमी पर करते हैं। <clears throat> 8 से 10 प्रतिशत नमी पर करते हैं। किसका? दालों का भंडारण। सभी बच्चों को याद होना चाहिए, कोई भी कंडीशन में याद होना चाहिए, क्योंकि ये प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा लाजवाब प्रश्न है बच्चों, ठीक है। तो भंडारण आपको याद होना चाहिए अच्छे से, ठीक है। चलो आगे बढ़ो। अब बच्चों आपने पढ़ा होगा कि इन दालों के ऊपर एक आवरण पाया जाता है। दालों के बीजों पे क्या पाया जाता है? आवरण। तो बीजों पर आवरण, बीजों पर आवरण, ये नोट ही नोट चल रहे हैं बच्चों सारे, है ना। बीजों पर जो आवरण होता है वो किसका होता है? तो बच्चों बीजों पर जो आवरण होता है वो सार्कोटेस्टा का होता है। किसका? सार्कोटेस्टा। इसको आप सार्कोटेस्टा कह सकते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो बीज होता है किसी फसल का, ये जैसे आपका बीज है, क्या है ये आपका बीज है, और बच्चों मान लो कि इस बीज के ऊपर एक आवरण लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? एक आवरण लगा हुआ है। ये आवरण किससे बना हुआ होता है? तो ये आवरण बना हुआ होता है बच्चों सार्कोटेस्टा से। किससे? सार्कोटेस्टा से। ऐसा आप लोगों को ध्यान रखना है, बड़ा इंपॉर्टेंट समझा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट ये आपका समझा जाता है सार्कोटेस्टा। किसका? सार्कोटेस्टा बच्चों, ठीक है। ऐसा आप लोगों को पता होना चाहिए। अब चलते हैं आगे की ओर गमन। तो बीजों पर आवरण सार्कोटेस्टा हो ही गया है, ठीक है।
ठीक, अब इसके बाद बच्चों बात करते हैं बुआई की। किसकी? सोविंग की, बुआई की। आपसे कोई पूछे कि रबी फसलों की बुआई कब करेंगे, रबी दलहन की बुआई, तो बच्चों रबी फसल जो होती है इनकी बुआई की जाती है 15 अक्टूबर से मतलब 30 अक्टूबर तक, ऐसा कहा जाता है रबी दलहन के लिए। फिर बात आती है बच्चों खरीफ की। किसकी? खरीफ दलहन की। तो बच्चों खरीफ दलहन की मैं चर्चा करूं तो कहा जाता है कि 25 जून से लेकर के, कितने जून से बच्चों? 25 जून से लेकर के 25 जून से 15 जुलाई तक इनको लगाना चाहिए। 15 जुलाई तक क्या करना चाहिए बच्चों? लगाना चाहिए। किनको? खरीफ दालों को। ऐसा बड़ा अच्छा प्रश्न यहां से पूछा जाता है, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो आप लोग ये ध्यान रखेंगे, विशेष इंपॉर्टेंट ध्यान रखेंगे मेरे बच्चों। गुड आंसर यहां से पूछा जाता है, ठीक है। तो ये बात हो गई किसकी? बुआई की। तो आप लोगों ने पढ़ लिया है, बुआई पढ़ लिया, जल मांग पढ़ ली है, सिंचाई पढ़ ली है, कब लगाना चाहिए, ठीक है, कौन से शाकनाशी प्रयोग करने चाहिए, कितना उर्वरक डालना चाहिए, कौन सा अम्ल इनमें पाया जाता है, अनुसंधान कहाँ है। तो बच्चों अम्ल की बात करूं मैं कि दालों में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो मुख्य रूप से फॉस्फोरिक अम्ल पाया जाता है। कौन सा? फॉस्फोरिक अम्ल मुख्य रूप से पाया जाता है। <coughs> कौन सा? फॉस्फोरिक अम्ल पाया जाता है। इसके अलावा मैं और इंपॉर्टेंट चीज बताऊं बच्चों कि विटामिन कौन सा पाया जाता है, तो विटामिन सी सबसे ज्यादा होता है, और किसमें? अंकुरित दालों में। किसमें? अंकुरित दालों में। तो आपसे पूछे कि अंकुरित दालों में आप तो ये बताएं कि विटामिन कौन सा होता है, तो विटामिन सी होता है। बच्चों पोषक तत्व आपसे पूछे जाए कि कौन से पोषक तत्व होते हैं, पोषक तत्व, तो कहा जाता है बच्चों दालों में कैल्शियम होता है, फास्फोरस होता है, लोहा होता है, नाइसिन होता है, नाइसिन, ये मुख्य रूप से पाए जाते हैं। कैल्शियम, फास्फोरस, एफी, नाइसिन, ये पोषक तत्व आपको दालों को खाने से मिलते हैं, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। बड़ा अच्छा प्रश्न यहाँ से पूछ लिया जाता है कई बार एग्जाम में, एग्जामिनर की पहली पसंद होता है। तो कैल्शियम, फास्फोरस, एफी, नाइसिन, ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जोरदार प्रश्न है, राइट आंसर है, कमाल के प्रश्न है, ठीक है, जिनके बारे में पूछा जाता है विशेष रूप से। इसको बच्चों कंफ्यूज करने के लिए पूछेगा कि अंकुरित चने में कौन सा विटामिन होता है? सी। अंकुरित मूंग में कौन सा विटामिन होता है बच्चों? सी होता है। ऐसा कई बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जाता है, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी है। ये बात हो गई किसकी? अमल की बात हो गई है, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब एक नोट वापस आगे देखो, दलहन का राजा कौन बच्चों? दलहन का राजा, सब जानते हो बच्चों। दलहन का राजा कौन बच्चों? चना। दलहन का राजा कौन है? चना है, मीन्स ग्राम। तो किंग ऑफ पल्सेज कौन हो गया? चना हो गया, ठीक है। फिर बच्चों रानी कौन? आगे देखो नोट रानी, कि रानी कौन है। तो बच्चों की दालों की रानी किसे कहते हैं? मटर को कहते हैं। इसको कहते हैं मटर। मटर बोले तो पी, मटर को रानी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? रानी की उपमा दी गई है। किसकी उपमा दी गई है? रानी की उपमा दी गई है। ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। ऐसा क्या ध्यान रखेंगे? ध्यान आप ध्यान रखने वाले हैं, ठीक है। चले बच्चों देखो कितने सारे नोट हो गए, बहुत ही सारे नोट हो गए हैं, ठीक है। राजा हो गया, रानी हो गया। <coughs> और देखो बच्चों कमाल की चीजें देखो, बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें देखो। भारत में, भारत में चना प्लस अरहर, भारत में चना प्लस अरहर दलहन का, दलहन का पिचहत्तर प्रतिशत योगदान है, योगदान है। बच्चों भारत में चना प्लस अरहर दोनों जो दाल है इनका दलहन का पिचहत्तर परसेंट योगदान है कुल दलहन में। <coughs> कुल दलहन में बच्चों कुल दालों में चना और अरहर दोनों का कितना योगदान है? पिचहत्तर प्रतिशत, जिसमें से पचास प्रतिशत तो चने का है और पच्चीस प्रतिशत अरहर का है। दोनों मिलकर के कितना बनाते हैं? पिचहत्तर प्रतिशत बनाते हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग प्रश्न यहाँ से परीक्षाओं में पूछा जाता है, छप जाता है, आ जाता है। ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। भारत में चना प्लस अरहर दलहन का कितना परसेंट योगदान देते हैं? पिचहत्तर परसेंट योगदान देते हैं। ऐसा आप लोगों को पता होना चाहिए, <coughs> कोई भी कंडीशन में पता होना चाहिए, ठीक है। अब बच्चों एक प्रश्न आता है कि विश्व की सबसे पुरानी दाल कौन? विश्व की सबसे पुरानी दलहन। <coughs> बच्चों विश्व की सबसे पुरानी दलहन को कहा जाता है मसूर को। किसको? मसूर को, जिसको आप लेंटिल भी कहते हैं। लेंटिल, लेंटिल बोले तो मसूर को, ठीक है। बच्चों पूछा जाता है <coughs> कि दाल की आवश्यकता कितनी है, दाल की आवश्यकता। तो बच्चों कहा जाता है कि दाल की जो आवश्यकता पड़ती है वो कितनी पड़ती है? तो बच्चों दाल की जो आवश्यकता होती है वो 80 ग्राम प्रतिदिन प्रति पर्सन, मतलब एक व्यक्ति को एक दिन में कितना दाल खाना चाहिए? 80 ग्राम खाना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि एक आदमी को एक दिन में कितनी दाल खानी चाहिए? 80 ग्राम दाल खानी चाहिए, ठीक है। ऐसा आप लोगों को पता रखना है। बड़ा अच्छा और शानदार प्रश्न आता है। फिर देखो बच्चों, भारत का भारत का 80 प्रतिशत दलहन उत्पादन, दलहन उत्पादन, भारत का 80 प्रतिशत दलहन उत्पादन <coughs> शुष्क कृषि, शुष्क कृषि ऑब्लिक खेती में होता है बच्चों, में होता है। देख लो कितनी जोरदार बात है, बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि भारत का 80 प्रतिशत दाल उत्पादन शुष्क खेती में होता है। ये कितनी गजब की बात है, ठीक है, बहुत जोरदार बात है बच्चों, ठीक है। तो ये आप लोगों को पता रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। देखो बड़ा इंटरेस्टिंग, बड़ा लाजवाब टॉपिक है, ठीक है। देखो सबसे पहले आपको बताया गया एक नंबर की पल्स, तो एक नंबर नोट था आपका पल्स वाला, दो नंबर था आपका लेग्यूम वाला, कौन सा? लेग्यूम वाला। बच्चों तीन नंबर क्या था कि इनका कुल कौन सा है, चार नंबर उपकुल कौन सा है, पांच नंबर इनका जन्म कहाँ से हुआ है, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट था। छह नंबर इनका अनुसंधान कहाँ है, सात नंबर टू एन बराबर कितने होते हैं, आठ नंबर की इनमें प्रोटीन कितना होता है, नौ नंबर कार्बोहाइड्रेट कितना होता है, दस सी थ्री है, ग्यारह जलमांग है, बारह सिंचाई है, तेरह बच्चों पुष्पक्रम है, चौदह नंबर फल प्रकार है, पंद्रह नंबर परपरागण है या स्वपरागण है, सोलह नंबर उर्वरक आपने उठाया, उर्वरक, सत्रह नंबर आपने जलवायु को लिया है, अठारह नंबर मृदा ली है, उन्नीस तापमान आपने उठाया है, तापमान कौन सा? तापमान, तापमान। बीस नंबर आपने उत्पादन को लिया, कितना लिया? बीस, ठीक है। फिर इक्कीस नंबर आपने क्या लिया बच्चों? शाकनाशी, शाकनाशी, शाकनाशी। बाईस नंबर अंकुरण, तेईस नंबर कटाई, चौबीस नंबर कटाई सूचकांक, पच्चीस भंडारण, भंडारण, पच्चीस क्या हो गया? भंडारण। और छब्बीस नंबर आवरण, सत्ताईस नंबर बुआई, अट्ठाईस नंबर अम्ल, उनतीस नंबर विटामिन, विटामिन, विटामिन। और तीस नंबर कितना योगदान है, इकतीस नंबर विश्व की सबसे पुरानी दाल कौन सी है, बत्तीस नंबर आपकी दाल की आवश्यकता, तैतीस नंबर सबसे ज्यादा खेती कहाँ होती है, और चौंतीस नंबर है बच्चों रोपण दूरी, कौन सा?
रोपण दूरी क्या चीज? रोपण दूरी। ये बड़ा इंटरेस्टिंग समझा जाता है रोपण दूरी। देखो बच्चों, रोपण दूरी सामान्य 30 इंटू दस सेंटीमीटर रखते हैं। कितनी रखते हैं? 30 इंटू दस सेंटीमीटर। लेकिन बच्चों यहाँ अपवाद है। अपवाद कौन है ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। बच्चों अपवाद की जब बात आ जाती है तो यहाँ पे एक तो अपवाद है आपका अरहर। कौन है? अरहर। बच्चों अरहर को 80 इंटू बीस सेंटीमीटर पे लगाते हैं। और बच्चों मोठ की दो वैरायटी ऐसी हैं जिनको 45 इंटू पच्चीस सेंटीमीटर पे लगाते हैं या 45 इंटू पंद्रह सेंटीमीटर पे लगाते हैं। ये रोपण दूरी में अपवाद हैं। बाकी नॉर्मली 30 इंटू दस पे लगाते हैं, लेकिन अरहर अस्सी इंटू बीस पे लगाया जाता है। और आपका जो मोठ है वो 45 इंटू पच्चीस पे लगाया जाता है, ठीक है। और ये लास्ट नोट है बच्चों 35 नंबर, ये बड़ा इंटरेस्टिंग नोट है 35 नंबर, ठीक है। फिर इसके बाद चना फसल चालू करेंगे। बच्चों इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज पूछी जाती है कि अंकुरण प्रकार, कौन सा अंकुरण प्रकार? ये बहुत ही कमाल का वर्ड है अंकुरण प्रकार, कमाल का प्रश्न देके जाता है। बच्चों सबसे पहले आपको याद रखना है रबी। कौन? रबी, R A B I, रबी। बच्चों रबी में आपको याद रखना है आर एच, आर एच, ये ट्रिक याद रखनी है। आर एच याद है तो आपका सही हो जाएगा। आर का मतलब क्या हो गया? रबी। एच का मतलब क्या हो गया? हाइपोजियल, हाइपोजियल। और हाइपोजियल को बच्चों हिंदी में कहते हैं अधोभूमिक, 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 ठीक है। एक बच्चों आपका होता है इधर के ई, के ई। बच्चों यहाँ के का मतलब है खरीफ और यहाँ पे ई का मतलब है एपीजीएल, मतलब ऊपरी भूमिक, ऊपरी भूमिक, ऊपरी भूमि का मतलब बच्चों यहाँ पे APGL, E P I G E A L, APGL है ना। तो एपीजीएल मतलब खरीफ में कौन सा होगा? ई, ई मतलब एपीजीएल मतलब ऊपरी भूमि। आर एच, आर एच का मतलब है रबी में कौन होगा? हाइपोजियल। कौन होगा बच्चों? हाइपोजियल। ऐसा आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखो आपको एक गजब की चीज मैं बताता हूं, मजेदार चीज बताता हूं बच्चों। आपने देखा होगा ये आपकी जमीन है और जमीन के अंदर ऐसे जड़ें फैली रहती हैं। बच्चों आपने मूंग का पौधा लगाया, किसका पौधा लगाया? मूंग का पौधा। तो बच्चों आप देखते हैं कि इस मूंग के पौधे पर क्या होता है कि जो बीज पत्र होता है, ऐसे बीज पत्र, तो वो बीज पत्र बच्चों यहां से खुल जाता है। बीज पत्र क्या हो जाता है बच्चों? खुल जाता है।
बीज पत्थर क्या होता है बच्चों? खुल जाता है। आपने देखा होगा गांव में सभी किसान के बेटे हैं कि जब बीज उगता है, मूंग का इनका बीज उगता है तो उसमें ऐसे बीज पत्थर रहता है, बीज पत्थर, फिर उसके बाद में ऐसी वो फसल आपकी उगना प्रारंभ होती है, ऐसा आपने देखा होगा। तो ये जो बीज पत्थर होता है, बीज पत्थर, जब ये बीज पत्थर बाहर आता है, बीज पत्थर बाहर आता है, आता है तो उसे उसे ऊपरी भूमि कहते हैं। क्या कहते हैं? ऊपरी भूमिक कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? ऊपरी भूमि कहते हैं। जब बीज पत्थर बाहर आ गया आपका, जमीन के ऊपर आ गया बाहर निकल करके, तो उसको क्या कहेंगे? ऊपरी भूमि। लेकिन बच्चों इन हाइपोजियल में क्या होता है कि जो आपका वो पौधा होता है, इसका ये जो बीज पत्थर है, बीज पत्थर जो आपका इसमें है, ये बाहर नहीं आता है, ये बाहर नहीं आता है, इसमें बीज पत्थर बाहर नहीं आता है, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे। जब बीज पत्थर बाहर नहीं आता है तो उसको क्या कहेंगे? हाइपोजियल, और इसको एपीजियल। लेकिन बच्चों एक बड़ी जोरदार बात बता दूं, इसमें एक अपवाद है। क्या है? अपवाद, अपवाद, अपवाद। बच्चों राजमा कौन से मौसम का है? राजमा, राजमा रबी का है। किसका है? रबी का। तो रबी का है तो उसमें कौन सा होना चाहिए? हाइपोजियल। लेकिन इसमें हाइपोजियल नहीं होता है, इसमें ऊपरी भूमिक होता है, मतलब खरीफ वाला होता है, उल्टा होता है जस्ट ऊपरी भूमि। परीक्षाओं में यही आते हैं। दूसरा, दूसरा, दूसरा अपवाद बच्चों, अरहर, अरहर कौन से मौसम का है? अरहर खरीफ का है। किसका है? खरीफ का। तो खरीफ में कौन सा होता है? ऊपरी भूमिक। लेकिन जबकि इसमें हो कौन सा रहा है? अधोभूमिक, जस्ट उल्टा। एक दूसरे के उल्टे हैं बच्चों, और यही परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, एक दूसरे के उल्टे ही पूछे जाते हैं। तो अंकुरण प्रकार में रबी में तो कौन सा हो गया? हाइपोजियल। खरीफ में कौन सा हो गया? ऊपरी भूमिक। जिसमें बीज पत्र बाहर आता है वो तो ऊपरी भूमिक, जिसमें नहीं आता है वो अधोभूमिक। सीधी सी बात, ठीक है, ऐसा आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। <coughs> एक और जोरदार चीज बताता हूं आपको, बीज बोने की गहराई, बीज बोने की गहराई, बीज बोने की गहराई, बीज बोने की गहराई। बच्चों यदि खरीफ की फसल है, किसकी फसल है? खरीफ दाल है, तो खरीफ दाल को जमीन के अंदर चार से लेकर के पांच सेंटीमीटर नीचे लगाएं। लेकिन यहाँ पे अपवाद है, कौन? अरहर। कौन? अरहर। बच्चों अरहर को छह से सात सेंटीमीटर नीचे लगाते हैं, छह से सात सेंटीमीटर नीचे। <clears throat> फिर बात आती है बच्चों रबी दलहन की। तो रबी दलहन के लिए कहा जाता है कि उनको छह से लेकर के नौ सेंटीमीटर नीचे लगाते हैं, छह से नौ सेंटीमीटर। लेकिन यहाँ पे भी एक अपवाद है, कौन? राजमा। अभी तो आपने देखा है ना पीछे राजमा। बच्चों राजमा को चार से पांच सेंटीमीटर नीचे ही लगाते हैं, क्योंकि आपने अभी ये पढ़ा है ना कि इधर तो राजमा रबी वालों में अपवाद है, ऊपरी भूमिक, ठीक है, और खरीफ वाले हैं इनमें कौन है? अरहर अपवाद है। तो देखो खरीफ वाले चार से पांच सेंटीमीटर लग रहे हैं, लेकिन अपवाद कौन था? यहाँ पे अरहर था, इसलिए अरहर छह से सात गया। इधर रबी में छह से नौ, लेकिन यहाँ पे अपवाद कौन था? राजमा, ठीक है। तो बच्चों ये छत्तीस नोट यदि आपको याद हो चुके हैं तो इसका मतलब ये समझ लो कि छत्तीस नोट याद होने का मतलब है कि आपकी दालें जो हैं वो लगभग लगभग साठ प्रतिशत तैयार हो चुकी हैं, ठीक है। क्योंकि सभी फसलों के लिए ये नोट कॉमन रहेंगे, सबके लिए लागू रहेंगे, ठीक है। तो अपन कल की क्लास में बात करने वाले हैं चने के बारे में, ठीक है। आज यहीं ड्रॉप करते हैं, धन्यवाद।